बदलते हुए परिवेश में जहाँ आज औद्योगिकरण का बढ़ता हुआ क्रम है, वहीं हम प्रकृति को कहीं न कहीं नुकसान पहुँचा रहे हैं। जैसा कि मेरे मॉडल में आप देख सक रहे हैं कि पहाड़ी को काट काट करके जहाँ पर रोडें और इंडस्ट्री बनाई जा रही है, जिससे आने वाली नदी का रास्ता बंद हो गया है। पहाड़ों से निकलने वाली नदियाँ ख़त्म सी हो गई है और जल का स्तर ख़त्म होता जा रहा है। पानी अब बहुत कम देखने को मिल रहा है और इसी के कारण ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ही पानी की कमी, अनचाहे टाइम पर वर्षा का होना नहीं होना, धीरे धीरे पेड़ों का कटना, ये सब चीज़ें इसी वजह से हो रही है और औद्योगिकरण के कारण ही सारी घटनाएँ बढ़ती जा रही है। पानी जैसे हम देख सक रहे हैं कि नदी से होता हुआ हमारे तालाबों में आता है, पर अब ये जब ये पहाड़ ही नहीं रहेंगे तो नदियाँ भी नहीं रह पाएगी। और ये औद्योगिक बढ़ता हुआ स्तर जो कि रोडें बन रही है, लाइटें हो रही है, इस औद्योगिक से अपन प्राकृतिक सौंदर्य खोते जा रहे हैं और साथ ही क्या हो रहा है, जलवायु को हम दूषित कर रहे हैं, जो कि हमारे वातावरण के लिए अच्छा नहीं है। हमें ये देखिए आप किस तरह से लोग प्रकृति को नुकसान पहुँचा रहे हैं, बढ़ता हुआ क्रम है। ये हमारे इस मॉडल के माध्यम से हम ये समझाना चाहते हैं।